हेलो स्टुरेंट्स मेरा नाम है दीपक पडलोर मैं आ गया हूँ डिफ्रेंस बिट्विन के एक वीडियो के साथ जहां पर हम समझने वाले को वेलेंट बॉंड और आयोनिक बॉंड दोनों में क्या डिफ्रेंस होते हैं आप देखिए सिंपल से चीज़ें यहां पर होना क्या कि यह दो है जैसे दो हमारे क्या है यहां पर कह सकते हैं यह जब आपस में कम आई हो तो दोनों आपस में शेयर करेंगे दोनों आपस में शेयर करेंगे जैसे कि मैं आपसे बात करता हूं इस तरीके से एक जामपल लेकर दो और यह दो तो अगर यह दोनों बॉंड बनाएं मतलब आपस में एक पोर्शन को शेयर करेंगे बट आयोनिक के साथ ऐसा नहीं है अगर इसमें जैसे सफोज इस तरीके से यहां पर तीन यहां पर एक यहां पर क्या आता बॉंड बनाते समय अपने इलेक्ट्रों को यहां पर डोनेट किया जाता है इस तरीके से बॉंड बहुत ही मैंने बेसिक सी चीज में आपको समझाने कोशिश करेंगे कोई सा इस एक्जामपल यह एक बेसिक से एक्जामपल से जहां पर इससे आपको एक अंडस्टेंड होनी चाहिए तो यहां पर हम सबसे पहला डिफरेंस क्या लिखेंगे उसके बाद हम आगे कोवेलेंट कंपाउंड कैसे बनते हैं फॉंड बाल दी शेरिंग शेरिंग और इलेक्ट्रोन विटीविन टू एटम से यहां पर लिख देंगे तू एटम से ठीक है यहां यहां पर शेरिंग से नहीं बनते हैं यहां पर क्या होता है आयोनिक कंपाउंड आर हॉंड बाइड दी ट्रांसफर आफ एलेक्ट्रोन टिक है बिटीविन तू एटम फॉसर डिफरेंस यहां पर क्या है कि यह जो हमारे कोवेलेट बॉंड यहां बॉन्ड यह तीन्यों स्टेट में होती है तो यहां पर क्या लिखेंगे यह एक्जिस्ट इन आल थ्री स्टेट इस सॉलिड लिक्वीड गैस है और यह क्या होगा दी टिश्ट इसरे की बात करते हैं बहुत ही सिम्पल सी चीज इख LB कि मैल्टिंग एंड वाइलिंग को मतलब पता है कि यह इतने डिग्री पे मेल्ट होता है कि इतने डिग्री पे वाइल होता है ठीक है और यहां पर क्या होगा देहाँ हाई कि यह आफिए अछिवट आज बात करते आं अब करतें फोर्थ डिफरेंस कि गौविल जो होते हैं जो गोड़ एसे कंपाउंड जो कोवेलड बांड से बने हुए होते हों वोह बंट में जडेली इन सॉल्यूब लोग तो क्या लिखे सकते हैं इस जन्रली इन सॉल्यूब अब बात करते हैं हम यहां पर आगे के डिफरेंस की हाँ पर क्या होता देखिए चार तो होगा इजी वाज पर बताओ इनके बीच में जो यह कोविलेंट बॉल्ड से जो हमारे फॉन हुए कंपाउंट से उनके बीच में जो एंट्रेक्शन होती हो वी वो हो यहां पर क्या लिख सकते हैं ओ ईडरेक्शन और यहां पर क्या होगा स्कूंग एट्रेक्शन है इतना इसके बार यहां पर चार्ज नहीं नो अоров चार्ज मतलब होता है यहां पर शो अफल्य था एक प्लस वन माइनस वन ठीक है चार्ज इस अब इसके बाद सबसे आखरी में यह क्या होते हैं इंसुलेटर्स होते हैं यह इंसुलेटर्स होते हैं और यह क्या है अब यहां पर मैं आप सोच रहांगों कि सर में यह पूरा जल्दी यल्दी ऐसे कि लिख दिया कि मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर कुछ यह समझाने वाली चीज मुझे लगी है सिंपल सी भाषा में सिंपल लेंग्वेज में लिखा है यह आप चीज़े समझ सकते हैं जितना मुझे समझाना था कि आखिरी आउनिक बॉन्ड कोवेलें बॉन्ड बोलता क्या वो मैंने आपको बता है बाकि यह सिंपल से चीज़ है आप इसको इबार पढ़ेंगे तो सब्सक्राइब करने अपने दोश्तों को साथ सेर करें अगर यहां से आपको इजी मिला और एक चाह सकते हैं कि अच्छा कंटेंट मिला तो मिलते नेक्स वीडियो के साथ मेक इजी लर्न इजी